हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Mohit Singh Ruhal पे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर कोई भी पर्सन cheque bounce की जो अपील है, अब उसमें क्या होता है कि जो अपीलेट कोर्ट है वो 20% के ऑर्डर कर देती है। मिनिमम जो पावर है वो 20% की है, मैक्सिमम जो है वो 100% तक भी है। या जितना अमाउंट ट्रायल कोर्ट ने अवार्ड किया है, कंपनसेट किया है, वो टोटल अमाउंट भी जो है वो अपीलेट कोर्ट डायरेक्शन दे सकती है accused को कि वो जमा कराएं। सेक्शन 148 जो नया ऐड हुआ था नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में। अब अपीलेट कोर्ट ने क्या किया, उसने तो ऑर्डर कर दिए कि आपने जो है मान लीजिए 1 लाख रुपए का चेक है कि 20% जो है वो जमा कराना है, 15 दिन के अंदर, 30 दिन के अंदर, मैक्सिमम जो है 90 डेज का टाइम दिया जा सकता है। अगर 30 दिन का मिला है तो उसको एक्सटेंड करवा सकते हैं आप अप्लीकेशन दे के, फॉर एक्सटेंशन ऑफ टाइम, कोई ग्राउंड या रीजन दे के। 60 दिन का मिला है तो एक्सटेंड करा सकते हैं, 90 डेज से अबव जो है वो नहीं हो सकता। अब यहाँ पे जो डायरेक्शन हो गई कि 20% आपने जमा कराना है। अब क्या होगा अगर 20% ना जमा कराएं? अलग अलग जजमेंट्स हैं, अलग अलग ओपिनियंस हैं, मेन इस पे जो है क्लियर कट अभी नहीं है। जो न्यूली जजमेंट आई है ऑनरेबल पंजाब एंड हरियाणा की, वो ये कहती है कि अगर कोई भी पर्सन अपील में जाता है, उसको नीचे से कन्विक्शन हो गई, अपील में जाता है, सस्पेंशन ऑफ जो सेंटेंस की वहाँ पर अप्लीकेशन लगाता है, उसका जो है सेंटेंस वो सस्पेंड कर दिया जाता है नॉर्मली। और उसके साथ अगर कंडीशन लगा दी जाती है और वो उस कंडीशन को 20% की जो फुलफिल नहीं कर पाता, तो उस सिचुएशन में उसको जो जुडिशियल कस्टडी में नहीं लिया जा सकता। जो भी कन्विक्टेड है, जो भी accused है, अगर वो पे नहीं करता 20% as per appellate court order, तो उसको जुडिशियल कस्टडी में नहीं लिया जा सकता। और फिर क्या चाह रहा है, क्या किया जाए, फिर इस सेक्शन का फ़ायदा क्या है 148 का? तो इसमें honourable Punjab and Haryana high court ने ये बोला है कि जो आप रिकोर्स यूज़ कर सकते हैं, जो मोड आप अपना सकते हैं वो ये है कि आप under section 421, under section 431 CrPC उसके अगेंस्ट इनिशिएट कर सकते हैं। वो क्या है? वो ये है कि उस पर्सन की कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी है, या फिर इमूवेबल प्रॉपर्टी है, मूवेबल प्रॉपर्टी को आप अटैच करवा सकते हैं, अटैच करवा के उसको सेल पे लगवा सकते हैं, तो जो वो है 20% रिकवर हो सकता है। दूसरा, इमूवेबल प्रॉपर्टी है, उसको अटैच करवा के उसकी ऑक्शन करवा सकते हैं और जो 20% है वो रिकवर कर सकते हैं। लेकिन जो मेन चीज़ थी वो यही थी कि अगर वो 20% जो अपीलेट कोर्ट ने ऑर्डर किए हैं अगर वो नहीं जमा कराता तो उसको जुडिशियल कस्टडी में नहीं लिया जा सकता। सिर्फ जो है आप अंडर सेक्शन 421, 431 सीआरपीसी को इनिशिएट कर सकते हैं, उसकी प्रॉपर्टी को अटैच करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी वीडियो जिसमें बताया गया कि अगर अपीलेट कोर्ट 20% अगर जमा कराने का ऑर्डर कर दे और accused ना जमा कराए तो उसको क्या सरकमस्टांसेस रहते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नई किसी लीगल टॉपिक के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आपने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके अलावा हमारा एक दूसरा चैनल है लीगल अटैक के नाम से, आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नई किसी लीगल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.